विद्यार्थियों, हम लोग नमक कहानी जो रजिया सज्जाद जहीर के द्वारा लिखी गई है, उसे हम लोग पढ़ रहे थे उस कहानी की निरंतर्ता में आज हम आगे बढ़ेंगे पिछले दिन जब हम इस कहानी को पढ़ रहे थे, तो हम लोगों ने देखा कि किस प्रकार एक नमक की पूड़िया को ले जाने के लिए सफिया कश्टम से किस प्रकार से गुजरती है और कश्टम और फिसर से उसकी बादचित होती है और अभी जब हम लोग पिछे कहानी छोड़े थे, तो उस समय हमने देखा कि किस प्रकार सफिया कश्टम अधिकारी सुनील दास गुप्त के साथ बाचित कर रही है और सुनील दास गुप्त अपने वतन के बारे में बताते हैं कि वे कैसे अपने बतन आते जाते हैं और इस बात पर सफिया हैरान होती है कि बटबारे के बाद भी वे अपने बतन आते जाते हैं अब इस कड़ी में इस से आगे हम लोग पढ़ेंगे कि आगे की कहानी में क्या हुआ विद्यार्थियों तो कश्टम ओफीसर ने कहा कि अब वहाँ भी कश्टम हो गया है उसने अपने वतन के डाव की प्रसंसा की चलते वक्त उसने पुड़िया सफिया के बैग में रख दी तथा खुद उसको उठा कर आगे चलने लगा जब सफिया अमरित सर के पुल पर चढ़ रही थी तब पुल के सबसे निचली सीड़ी के पास सिर जुकाए चुप चाप कश्टम अधिकारी खड़ा था सफिया सोच रही थी कि किसका वतन कहां है वह जो इस कश्टम के इस तरफ है या इस कश्टम के उस तरफ कहानी यही पर खत्म हो जाती है लेकिन यह कहानी हमें बहुत कुछ सोचने के लिए छोड़ जाती है अनेकों प्रशनों को छोड़ कर यह कहानी समाप्त होती है विद्यार्थियों तो आईए उन प्रश्णों पर हम चर्चा करें जिन प्रश्णों को इस कहानी में मुख्य रूप से उठाया गया है सबसे पहले जब हम इस कहानी की शुरुवात में पढ़ते हैं तो देखते हैं कि एक मुस्लिम लड़की एक सिख औरत को देखकर उसके मन के भीतर भावनाएं हिलोरे लेले लगती है और उन दोनों के बीच के जो प्रेम है उस प्रेम में कहीं भी धर्म नहीं आता उस सिख बीबी को देखकर सफिया को ऐसा लगता है जैसे वह उसकी माँ है उसी तरह के रंग रूप, उसी तरह के पहनना उड़ना, उसी तरह की आवाजें, सब कुछ उसी तरह क्या आज के संदर्व में हम अगर भारत, पाकिस्तान या भारत को ही अगर हम लेते हैं तो क्या हमारे यहां यह संप्रदाईक सद्भाब आवश्यक है या नहीं इसकी आवश्यक्ता, इसकी प्रासंगिक्ता आज सबसे अधिक हम लोगों को महसूस होती है जब हम कहानी में आगे बढ़ते हैं, तो हम देखते हैं कि किस प्रकार सफिया भजन में शामिल होती है और भजन में शामिल होकर जब उसकी बहु सिख बीबी को सफिया के बारे में बताती है तो सिख बीबी वहां से उठकर सफिया के पास आ जाती है और उसे बड़े प्यार से बातचित करती है और उसे वहां जब वो लाहौर जाएगी तो लाहौर से उसके लिए क्या लाना है सफिया उतने ही प्रेम से पूछती है जितने प्रेम से कोई बेटी अपनी मा से पूछती है और मा भी उसी हक के साथ उसी अधिकार के साथ सफिया से कहती है कि तुम जब वहां से वापस आना तो मेरे लिए लाहोर से नमक लेकर आना, क्योंकि मैं ठीक है, अब मैं यहाँ आ गई हूँ, यहाँ पर हमारा सब कुछ है, बिजनेस सेट हो गया है, बड़ा सा घर है, सब लोग यहाँ काम कर रहे हैं, सब रह रहे हैं, लेकिन मेरा वतन तो लाहोर ही है. यह जो कसक है, यह कसक हमने आपको शुरू में भी बताया था पार्ट के प्रसंग में, कि यह कसक मनुस्य के जीवन में हमेशा बनी रहती है, हम सिर्फ अपने जड़ से नहीं उखडते, हम अपने परिवेश से भी प्रविश्थापित हो जाते हैं, हम वहाँ के संस्कृति से हम वहाँ के रहन, सहन, खान, पान, आना, जाना, भाशा सबसे विश्थापित हो जाते हैं, हम वहाँ के परिवेश से, वहाँ के पेड़ पौधे से, वहाँ के पहाड और नदियों से सबसे विश्थापित हो जाते हैं, यहां कहानीकार ने इस मुद्दे को सबसे प्रमुक का विस्थापन है जब हम इस कहानी में और आगे बढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि जब सफिया लाहौर पहुंचती है तो जो उसके भाई और बाकी लोग वहां रह रहे हैं बहुत आदर सतकार करते हैं सफिया का लेकिन पंद्रह दिन उसका वहां कैसे गुजर गया इस बात क भाई के पास लाहौर आई हुई है और वहां उसके पुराने दोस्त उसके रिष्टेदार सब उसके लिए इतना प्यार लेकर आते हैं कि उसे यह अहसासी नहीं होता कि वो किसी दूसरे देश में आई हुई है विद्यार्थियों जो वटवारा है वह एक राजनितिक समझ होता था लेखी का इस बात को हमारे सामने रखना चाहती है कि भूगोल बदल जाने से जमीने बट जाने से मनुस्य का हिरदय नहीं बट जाता मनुस्य के हिरदय में कहीं न कहीं वो कसक रहती ही है अपनों के लिए प्यार रहता ही है जब वे मिलते हैं तो वह प्यार एका एक उमड आता है लेकिन हम इस कहानी में यह भी देखते हैं कि जब सफिया अपने भाई से कहती है कि उसे नमक का पुडिया लेकर जाना है क्योंकि किसी ने मंगवाया है तो उसके भाई के मन में तुरत वह पुलिसिया रौब और वह पाकिस्तान में रहने का जो एक नागरी करतब है वह भी वहां हम उठता हुआ दिखाई देता है जब वो कहता है कि तुम्हारे हिस्से में तो पहले ही बहुत नमक आया था यह जो पंती है उस सारे मानविये रिष्टे को तार-तार कर देता है लेकिन एक तरह यह सही भी है कि जब हम कोई चीज लेकर जाने की बात करते हैं जब बठवारा हुआ था तो जितनी चीजें जहां थी वह थी और जब हम आगे कोई बात करते हैं तो हमें सुनना भी पड़ता है लेकिन क्या भाबनाएं कानून को मानती है भाबनाएं क्या कशी संबिधान को मानती है यहां पर सफिया एक भाबुक और भाबनाओं को महत्व देने वाली महिला है जबकि उसका भाई एक तरफ इंस्पेक्टर भी है भाई के साथ साथ तो उसे अपने देश के कानून की भी हिफाजत करनी है तो हम इस कहानी में कई ऐसे परत दर परत हैं जिसको जब हम व्याख्या करते हैं जब उसको हम समझने का प्रयास करते हैं तो उसमें से उन परतों के भीतर से एक अलग अर्थ निकलता है ठीक हम जब कहानी को और आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं कि सफिया के मन में उस नमक को ले जाने के लिए जो जड़ो जहद है वह शायद बहुत ही महतोपूर है वह चाहती तो कह देती कि ठीक है वहां से नमक नहीं लाने दिया लेकि नहीं वह किसी भी कीमत पर नमक ले जाने के लिए तयार है और वह नमक लेकर आती भी है पहले उसके मन में आता है कि इस नमक को हम कीनू के भीतर छुपा दे छुपाती भी है लेकिन फिर उसके मन में कहीं नहीं आता है कि प्यार के लिए जो बस्तू ले जाई जाती है उसे चोरी से नहीं ले जाईया सकती इसलिए वो किनू के भीतर से उस नमक को निकाल कर अपने प्वर्स में रख लेती है तो यह जो कहानी की बारीकिया है उस बारीकियों को रजिया सज्जाद जहीर ने बड़े ही संजिदा ढंग से हमारे सामने रखा है सफिया जब कश्टम अधिकारी के पास पहुँचती है तो हिचकते हुए पूछती है और वो पूरी कहानी बताती है और कश्टम अधिकारी उसके भावनात्मक उस कहानी को सुनकर अपना अधिकार अपना कर्तब्य सब भूल जाता है और उसकी भावनाओं को समझते हुए उस नमक को अपने हाथ से लपेट कर सफिया के पर्स में रख देता है और कहता है कि उनको जाकर कहिएगा कि लाहौर उनका वतन है और देहली मेरा क्योंकि वह जो कश्टम अधिकारी था वो देहली का था और बटवारे में वो पाकिस्तान चला गया था लाहौर बोडर पर तैनाद था बच्चों यह कहानी सिर्फ नमक को लेकर जद्व जहद की कहानी नहीं है यह कहानी हिंदू, मुस्लिम, सिख, इसाई, एकता और प्यार की कहानी है क्योंकि कोई देश सिर्फ एक पंथ, एक धर्म से नहीं बनता भारत ऐसे देश में विबिन धर्मों को मानने वाले लोग रहे हैं और हैं इसलिए जब हम इस कहानी को देखते हैं तो जितनी वेचैनी सिख वीवी के मन में अपने लाहौर के प्रती है उतनी ही वेचैनी हम वहाँ बोडर पर तैनात उस कष्टम अधिकारी के मन में दिल्ली के प्रती भी देखते हैं जब वो कहता है कि आप जब वहाँ जाएं तो जामा मस्जिद की सीड़ियों को मेरा सलाम कहें यह बात इस बात का सबूत है कि भले ही कोई लाहौर में हो लेकिन उसके मन में आज भी जामा मस्जिद की सीड़ियों के प्रती वही भाब है जो उस समय था जब वो दिल्ली में रहा करता था बात सिर्फ भारत पाकिस्तान बटबारे तक ही सिमित नहीं है इस प्यार की कहानी बंगला देश तक जाती है जब सफिया वहां से जब भारतिये बोर्डर पर आती है और वहां पर सुनील दाश गुपता कश्टम अधिकारी से उसकी मुलाकात होती है और वहां पर वो अपन से पुष्टक दिखाते हैं और सारी बात सुनने के बाद नमक को उसके पर्ष में डाल कर उसके उस पर्ष को अपने हाथ में लेकर साफिया के साथ साथ धीरे धीरे वो अम्रित सर के उस पुल तक आते हैं और पुल के नीचे सीड़ियों पर खड़े होकर उसे उपर जाते हुए बड़े भाव भीने नेत्रों से देखते हैं विद्यार्थियों इस कहानी में कानून, हुकूमत सब के लेकर एक बहुत बड़ा प्रश्न खड़ा किया गया है जब सफिया अपने भाई से कहती है कि क्या कानून कानून कहे जाते हो सब कानून हुकूमत के ही होते हैं कुछ मुहबत, मुरवत, आदमियत, इंसानियत के नहीं होते, आखिर कश्टम बाले भी इंसान होते हैं, कोई मशीन नहीं होता और ये जो कथन है, हम यहाँ इस बोर्डर पर देखते हैं, कि जब लाहौर के बोर्डर पर कश्टम अधिकारियों के साथ जो ब्यभार हुआ और फिर सुनील दास गुप्त के साथ जो सफिया के ब्यभार हुआ, यहाँ वह बाते देखकर यह बिलकुल साफ हो जाता है कि कानून का काम कानून का है, लेकिन कानून से कहीं उपर मनुस्य की भावनाएं हैं इस तरह यह कहानी प्यार, एकता, समर्पन और पहचान की कहानी है आप पूरे कहानी को अगर शुरू से लाश्ट तक देखेंगे, तो आपको यही लगेगा कि नमक एक माध्यम है जिस नमक को ले जाने की जो जद्दो जहद है उसके पीछे, जो प्यार है, जो अपनों के प्रती समर्पन की भावना है जो अस्मृतियां है, उन अस्मृतियों और यथार्थ के संघर्सों से जो मनुस्य के भीतर एक मानवियता उमनती है, उस मानवियता की कहानी है इस तरह यह पूरी कहानी साफिया के इर्द गिर्द घूंती है एक नमक के पूरियों को लेकर और उसके भीतर विश्थापन के कारण लोगों की पहचान अपनी पहचान के लिए छटपटाते लोगों की भी यह कहानी है तो इस तरह मुझे उमीद है कि आप सभी इस कहानी को अच्छे से समझ गए होंगे लेकिन इसके साथ साथ मैं आपसे यह भी बात करना चाहूंगा कि इस कहानी की अपनी एक भाशा है आप इस कहानी को जब देखते हैं मूलता है यह उर्दू से हिंदी में अनुवादित कहानी है और अनुवादित कहानियों की एक खास बात होती है कि अगर उसका अनुवाद अच्छा नहीं हुआ तो फिर उसकी संवेदनाओं के साथ हम लोग उस तरह से नहीं जुड़ पाते जिस तरह से जुड़ना चाहिए लेकिन सबसे महत्वपून बात इस कहानी में है कि अगर आपको यह नहीं बताया जाए कि यह एक अनुवादित कहानी है तो आपको यह पता भी नहीं चलेगा कि यह एक अनुवादित कहानी है विद्यार्थियों इस पाठ के कुछ महत्वपून प्रशन है जो इस प्रकारा है इसे आप जरूर हल करने का प्रयास करें नमक कहानी की मूल संबेदनाओं पर प्रकाश डालिए दूसरा प्रशन है नमक कहानी के आधार पर सिद्ध कीजिए कि विभाजन के बाद भी दोनों देशों की जनता की भावनाओं को नहीं बाटा जा सका है तीश्रा प्रशन है सफिया मानवियता की साक्षात प्रतिमूर्ती है कैसे अगला प्रशन है सफिया अमरित सर के पुल पर चड़ते हुए ऐसा क्यों सोच रही थी कि कि किसका वतन कहां है वह जो कश्टम के इस तरफ है या उस तरफ और अंतिम प्रशन है लेखिका की भाषा पर टिपणी कीजिए क्योंकि इस पाठ में लेखिका की भाषा भी बहुत ही महत्वपूर्ण है जिसमें उर्दू के अनेकों शब्द हैं जो हिंदी के देवनागरी में प्रयुक्त हुए हैं और यह सहज सरल रूप में हमारे सामने उपस्थित हुआ है तो आप इस भाषा के मुहावरेदार शैली वर्णात्मक शैली और इसके भीतर जो लेखिका की आत्मा पिरोई गई है उसे आप जरूर समझने का प्रयास कीजिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद झाल सकते हैं झाल समझने का बहुत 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 है